Assalam walekum friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ढाबा स्टाइल Chhole Paneer की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही शानदार तरीके से और बहुत ही कम समय में आपको बनाना बताऊँगी। तो देखिए कितना माशाल्लाह शानदार और कितना बढ़िया हमारी जो है Chhole Paneer की सब्ज़ी बनकर रेडी हुई है। कलर टेक्सचर बहुत ही शानदार है। तो आप लोग भी बनाना चाहते हैं तो चलिए आपको ये रेसिपी मैं बता देती हूँ। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम करके आज की हमारे छोले और पनीर की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एकदम ढाबा स्टाइल बनाएंगे और घर पर ही बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम चने लिए थे जो सफ़ेद वाले होते हैं, उसको मैंने ओवरनाइट अच्छे से सोक करके रख दिया था, यानी कि भिगो दिया था। और ओवरनाइट अगर आप इसको सोक करेंगे तो अच्छे से और जल्दी ये कम समय में एकदम बॉयल हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से इसको धो लिया था, रात वाला इसका पानी निकाल कर ताज़ा पानी इसमें एक गिलास डाल दिया है। कुकर ले लेंगे तो सिंपली क्या करना है, बिल्कुल सादा और सिंपल तरीके से सिर्फ हमें इसको बॉईल करना है, इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे। लगभग मैंने टोटल इसमें 2 गिलास पानी ऐड कर दिया है, क्योंकि मैंने इसको ओवरनाइट भिगोया था तो ज़्यादा पानी नहीं हम इसमें डालेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स क्या करना है, कुकर की लिड को लगा देंगे और हाई फ्लेम पर इसको हम सीटी लगाएंगे। तो हाई फ्लेम पर मैं यहाँ पर लगभग 2 सीटी लगाऊंगी और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको 5 मिनट पकाएंगे ताकि हमारे चने अच्छे से बॉईल हो जाएं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको अच्छे से बॉईल कर लिया है और यहाँ पर मैं कुकर खोल कर दिखा रही हूँ आपको। तो चना देखिए मैं यहाँ पर निकाल कर दिखा रही हूँ, क्योंकि मैंने फ्रेंड्स इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया था, इसलिए मैं हाथ से इसको छू पा रही हूँ। तो जो हमारे चने हैं एकदम परफेक्ट जो है कुक हो गए हैं, एक साइड में रख देंगे। अब चलिए नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं क्या करना है। गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे। इसके ऊपर हमें रख देना है कढ़ाई, 2 बड़े चम्मच स्टील का जो बड़ा चम्मच जिसे मैं के, अ, सालन वगैरह हम लोग बनाते हैं तो उसे मैंने मेजरमेंट करके डाला है। तो 2 बड़े चम्मच हम इसमें तेल डालेंगे। तेल जैसे ही खूब तेज़ गर्म हो जाएगा, एक बारीक, अ, प्याज मैंने चॉप कर कर इसमें ऐड कर दिया है। कुछ खड़े मसाले डाल रही हूँ, 1 टेबल स्पून भर के कसूरी मेथी ले ली है, 2-3 टुकड़े मैंने, अ, ले लिए हैं दालचीनी के, एक हरी इलायची ले, ले रही हूँ, एक ले रही हूँ साबुत इलायची, 6 से 7 लौंग, 6 से 7, अ, साबुत काली मिर्चें ले रही हूँ, हाफ टी स्पून ज़ीरा ले रही हूँ, हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पर हींग लिया है, हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने साबुत लाल मिर्च ले रही हूँ 3, ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। बस इससे क्या होगा, अच्छा सा थोड़ा सा फ्लेवर आता है और दिखने में हमारे जो छोले हैं एकदम मार्केट जैसे लगते हैं। सारी चीज़ें जैसे थोड़ा सा रोस्ट हो जाएंगी उसके बाद हम यहाँ पर 1 चम्मच लहसुन, 1 चम्मच मैं यहाँ पर अदरक का डालूंगी। 3 छोटे साइज़ के मेरे पास टमाटर थे तो मैंने उनको अच्छे से मिक्सी में पीस लिया है, एकदम फाइन पीस लेना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कसूरी मेथी से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, एकदम रेस्टोरेंट और होटल जैसा इसमें फ्लेवर आता है। तो कसूरी मेथी आप ज़रूर इसमें ऐड करें।
अब यहाँ पर सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको पकने देंगे। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन मिनट तक इसको पकने दिया था। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो बड़ी चम्मच ले ली है पिसी हुई प्याज का पेस्ट, क्योंकि अभी नई प्याज चल रही है, इस वजह से इसका कलर ऐसा आ रहा है। तो फ्रेंड्स अच्छे से जो है इसको भी मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ और इसको भी दो से तीन मिनट तक इसी तरह से हम चलाते हुए भून लेंगे। टमाटर जो है वो अच्छे से पक जाने चाहिए। अब यहाँ पर देखिए मसाला जो है ये सारा अच्छे से भुन गया है और ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो गया है चारों साइड से। अब यहाँ पर मैं कुछ पिसे हुए मसाले डाल रही हूँ, जो कि सारी चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो यहाँ मैंने ले लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, वन टेबल स्पून मैंने भरकर लिया है कश्मीरी लाल मिर्च, वन टीस्पून भरकर मैंने लिया लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर और हाफ टी स्पून मैं यहाँ पर ले रही हूँ छोले मसाला।
दो चुटकी यहाँ पर
पर हम हल्दी लेंगे और हाफ टी स्पून फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर पिसा हुआ धनिया लिया है। सारी चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो अच्छे से आप वहाँ पर जाकर देख देख लीजिएगा, मेजरमेंट भी बता दूँगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने जो है लिया है इमली का पल्प, तो एक छोटी कटोरी मैं इमली का पल्प डाल रही हूँ। इससे जो है बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, एकदम खट्टा मार्केट जैसा। अगर आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं, मगर एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं ये वाले Chhole Paneer की सब्ज़ी जो है बहुत ही tasty बनती है। अब देखिए सारी चीज़ें अच्छे से खूब आपस में मिलजुल गई, मसाला बहुत ही अच्छे से भुन गया है, कलर बहुत ही बढ़िया आया है क्योंकि हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ करा है। अब यहाँ पर जैसे ही मसाला खूब अच्छे से भुन जाएगा और तेल छोड़ देगा तभी हम इसमें डाल देंगे छोले।
छोले।
डालने के बाद अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे और बहुत ही ज़्यादा शानदार सी हमारे घर में पूरी खुशबू आ रही है, बहुत ही बढ़िया tasty और देखने में ही बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहे हैं माशाल्लाह, बहुत ही ज़्यादा tasty बने थे। अब यहाँ पर क्या करना है फ्रेंड्स, हमने ले लिया है एक गिलास पानी, तो यहाँ पर हम ज़्यादा पानी यूज़ नहीं करेंगे। अगर आप ये छोले चावल के साथ खाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा रख सकते हैं, मगर मैं आज बच्चों के रिक्वेस्ट पे बनाने वाली हूँ इसके साथ भटूरे। तो भटूरे की अगर आपको रेसिपी चाहिए परफेक्ट, अगर आपके भटूरे नहीं बन पाते हैं तो आपको अगर देखनी है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, वहाँ पर जाके आप भटूरे एकदम मार्केट जैसे बना सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने इसको ढककर पका लिया है, लगभग मैंने इसको पाँच मिनट तक पकाया था लो टू मीडियम फ्लेम पर, अच्छे से पक गया है। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है डेढ़ सौ ग्राम पनीर, इसको हम ऐड कर देते हैं। तो 200 ग्राम मेरे छोले थे तो 150 ग्राम मैं यहाँ पर पनीर पनीर का यूज़ कर रही हूँ। पनीर को मैंने क्यूब्स में काट लिया है, आप जैसे चाहें छोटे बड़े अपने चॉइस के अकॉर्डिंग काट सकते हैं। और यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लूँगी और माशाल्लाह देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। पनीर डालने से क्या होगा कि इसका फ्लेवर और टेस्ट जो है और बढ़िया हो जाएगा और थोड़ा सा रिच हो जाएंगे हमारे छोले। ऊपर से हम यहाँ डाल देते हैं हाफ टी स्पून हमारा होममेड गरम मसाला पाउडर। आप इसको स्टोर करके बनाकर रख सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से होममेड गरम मसाला बन जाता है और सारी हमारी जो खाने की चीज़ें होती हैं उनमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो आप इसको बनाना अगर चाहते हैं गरम मसाले को भी होममेड, तो मैं आपको उसकी भी रेसिपी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप बनाकर स्टोर करके रख लीजिए क्योंकि रमज़ान भी आने वाले हैं तो इससे आपकी हेल्प हो जाएगी खाना बनाने में। यहाँ पर कटा हुआ मैंने थोड़ा सा बारीक हरा धनिया डाल दिया है।
अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हरे धनिया से बहुत ही अच्छा फ्लेवर और हमारी जो रेसिपी है वो दिखने में भी माशाल्लाह बहुत अच्छी लगती है। अब इसको मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था लगभग 10 से 15 मिनट के लिए। तो सारी चीज़ें जो अच्छे से देखिए एकदम आपस में खूब मिक्स हो गई हैं। बहुत ही बढ़िया सी फ्लेवर और इसके टेस्ट की खुशबू आ रही है। क्योंकि हमने इसमें फ्रेंड्स से डाला था कसूरी मेथी, उसकी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और देखिए कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की मैंने रखी है। आप जैसे चाहें जितना पतला या गाढ़ा वैसे आप रख सकते हैं इसको अपने अकॉर्डिंग। तो माशाल्लाह हमारी ढाबा स्टाइल और एकदम से tasty और बहुत ही ज़्यादा शानदार और बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो गए हैं हमारे Chhole Paneer की रेसिपी आज की हमारी। तो बहुत ही ज़्यादा tasty और अमेजिंग बनी थी। तो आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा मेरे कहने पर, इस तरह से एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, इंशाल्लाह आप लोग उंगलियां चाटते रह जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा शानदार ये वाले छोले बनते हैं, मेरे घर में तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो आप लोग भी बनाएं और इसको एंजॉय कर सकते हैं। गर्मा-गर्म रोटी, पराठा, पूरी या भटूरे, या फिर आप अगर चाहें तो आप इसको चावल से भी, ज़ीरा राइस या फिर सिंपल चावल जैसे हम बॉईल करते हैं उससे भी आप इसको खा सकते हैं। बहुत tasty बनते हैं, तो आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा क्योंकि रमज़ान भी आने वाला है। तो आप लोग इसको ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और जो भी ट्राई करें मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपके Chhole Paneer की रेसिपी कैसी बनकर रेडी हुई है।
सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। तो आज मैं आपके लिए।
लेकर आई थी Chhole Paneer की रेसिपी जो कि ढाबा स्टाइल बनाई थी, तो आपको कैसी लगी? अगर फ्रेंड्स आपको थोड़ी भी रेसिपी या कोई भी इसका टिप्स आपको पसंद आया हो तो इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली सारी जो रेसिपीज़ हैं उसकी अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सकें और मेरी रेसिपी सारी आप अच्छे से इंजॉय कर सकें। ट्राई ज़रूर कीजिएगा इस रमज़ान इस रेसिपी को। तो फिर मिलती हूँ इसी तरह की अच्छी सी रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और हमेशा सबके लिए दुआ करिए, रमज़ान आने वाला है तो रमज़ान का बरकतों वाला महीना आने वाला है, सभी लोगों के लिए दुआ करें और हम भी आप सभी लोगों को दुआ में शामिल रखेंगे।